नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज 31 जनवरी 2024 है और आज बात करूंगा Suzlon Energy के quarterly results के बारे में। दोस्तों, इस समय q3 financial year 2024 का results घोषित हो चुका है, जो कि 31 दिसंबर 2023 एंडिंग का क्वार्टर है। दोस्तों, इस video में आपको पूरी जानकारी मिलेगी रिजल्ट से संबंधित। साथ ही दोस्तों, सारांश में ये है कि इस समय नेट प्रॉफिट में ज़बरदस्त इजाफा देखा जा रहा है Suzlon Energy के results में, और इसके चलते ड्यूरिंग the markets our में इनका रिजल्ट आ गया था, उसके चलते शेयर्स में दोस्तों अपर सर्किट लग गया, इतना ज़बरदस्त results आया हुआ है। तो दोस्तों, Suzlon Energy में अभी इसी जनवरी महीने में ही 5 जनवरी को एक ज़बरदस्त आर्डर मिला था 225 मेगावाट का, जिसमें 3 मेगावाट सीरीज के 75 विंड टरबाइंस लगने थे। और ये दोस्तों तमिलनाडु में प्रोजेक्ट स्थापित किया जा गया। इससे पहले वाले कई महीनों में इनको लगातार इस तरह के आर्डर मिल रहे हैं। ये तो एक आपको सैंपल के रूप में बताया है कि किस तरह से ज़बरदस्त आर्डरों की पोजीशन Suzlon Energy के पास चल रही है। दोस्तों, जैसा कि कल 1 फरवरी 2024 को यूनियन बजट पेश होना है और उसमें रिन्यूएबल energy सेक्टर से संबंधित कई घोषणाएं हो सकती हैं, उसका भी असर हमको Suzlon Energy के शेयर्स में आगे दिखाई पड़ेगा। अभी कल ही 30 जनवरी को 2024 में भी एक और शानदार 642 मेगावाट का इनको आर्डर मिला है, जो कि एवरेन से मिला है। और दोस्तों, ये 214 विंड टरबाइन को सप्लाई करेंगे 3 मेगावाट ईच का। और दोस्तों, ये प्रोजेक्ट आंध्र प्रदेश में लगाया जा रहा है, जिससे कि 5.28 लाख हाउस होल्ड को बिजली प्रोवाइड की जाएगी। और साथ ही दोस्तों 20.87 लाख टन का सी ओ टू एमिशन प्रत्येक ईयर कम हो जाएगा। तो दोस्तों, ये तो आर्डर्स की बात Suzlon में है, लेकिन जो इसके इस समय results धुआंधार दिखाई दे रहे हैं उन पर थोड़ी नज़र डाल लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे Suzlon Energy के शेयर्स में जो results पेश किया है, उसमें अनऑडिटेड कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल results 31 दिसंबर 2023 का है। दोस्तों, इसमें टोटल इनकम अभी q3 में आई है एक हज़ार पाँच सौ उनहत्तर दशमलव इकहत्तर करोड़ की, जबकि इससे पिछले साल वाले 31 दिसंबर 2022 वाले क्वार्टर में टोटल इनकम थी एक हज़ार चार सौ चौंसठ करोड़ की। तो इस तरह से ईयरली बेसिस में काफ़ी अच्छी इनकम इस समय q3 में आ रही है। और जबकि क्यू टू सितंबर तीस दो हज़ार तेईस की बात करेंगे तो वहाँ एक हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ की टोटल इनकम हुई थी और अभी आप देख रहे हैं बढ़ करके हो गई एक हज़ार पाँच सौ उनहत्तर दशमलव इकहत्तर करोड़ की। तो quarterly बेसिस और ईयरली बेसिस दोनों जगह पर ही टोटल इनकम में ज़बरदस्त बढ़ोतरी दिखाई दे रही है, यानी कि बिजनेस अब लाइन पर चल चुका है। और दोस्तों कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट की तरफ हम नज़र डालेंगे तो दोस्तों इस समय दो सौ तीन दशमलव जीरो चार करोड़ का नेट प्रॉफिट आया, जबकि उसे पिछले साल मात्र अठहत्तर दशमलव अट्ठाईस करोड़ का प्रॉफिट था। तो इस तरह से ईयरली बेसिस पर इस समय डबल से ऊपर आप प्रॉफिट देख रहे हैं। इसी तरह से पिछला जो क्यू टू सितंबर तेईस का रहा है उसमें नेट प्रॉफिट एक सौ दो करोड़ का था और अभी आप देख रहे हैं दो सौ तीन करोड़ से ऊपर का नेट प्रॉफिट है। तो quarterly बेसिस पर भी हम कह सकते हैं लगभग डबल और ईयरली बेसिस पर तो डबल से भी ऊपर लगभग उसमें हम कह सकते हैं कि एक सौ तीस परसेंट से ऊपर का ज़बरदस्त जंप नेट प्रॉफिट में। तो नेट प्रॉफिट में जो धुआंधार बढ़ोतरी आई है दोस्तों, उसे हम अर्निंग पर share देखें जो कि एनुअलाइज्ड नहीं है, उसमें बेसिक निकल करके इस समय ईपीएस आ चुकी है जीरो दशमलव पंद्रह, जबकि उसे पिछले साल मात्र जीरो दशमलव जीरो सात था और अभी पिछले क्यू टू में जीरो दशमलव ग्यारह था। तो इस तरह से ईपीएस में भी लोग सो ज़बरदस्त बढ़ोतरी नज़र आ रही है। आप दोस्तों थोड़ा नज़र डालते हैं कि इसके जो सेगमेंट्स वाइज कुछ results हैं उस पर भी थोड़ी नज़र निगाह डालेंगे तो समझ में आ जाएगा कि Suzlon Energy कहाँ पर दमदारी दिखा रहा है। तो दोस्तों इनके मुख्य जो सेगमेंट्स हैं जो दर्शाए गए हैं उनमें wind turbine generators, foundry and forgings, operations and maintenance service, बाकी अदर्स। तो दोस्तों विंड टरबाइन जनरेटर्स के क्षेत्र में अभी q3 में एक हज़ार चार दशमलव अड़तालीस करोड़ की रेवेन्यू अर्निंग हुई है, जबकि इससे पिछले साल वाले क्वार्टर्स में नौ सौ इकतीस दशमलव सत्तावन करोड़ रेवेन्यू आया था। तो इस तरह से यहाँ पर भी विंड टरबाइन जनरेटर के क्षेत्र में Suzlon Energy रेवेन्यू के क्षेत्र में आगे बढ़ रहा है। क्यू टू की बात करें अभी सितंबर तेईस वाले में तो आठ सौ पचहत्तर करोड़ की रेवेन्यू हुई थी और अभी बढ़ कर के देख रहे हैं एक हज़ार चार सौ करोड़ पहुंच गई। तो विंड टरबाइन का अच्छा कारोबार चल रहा है। फाउंड्री एंड फोर्जिंग की बात करें तो अभी अट्ठासी दशमलव उनहत्तर करोड़ की रेवेन्यू है, जबकि पिछले साल बानवे दशमलव छियासी करोड़ की रेवेन्यू थी और पिछले क्यू टू में एक सौ चौबीस करोड़ का। तो फाउंड्री एंड फोर्जिंग में थोड़ा नॉमिनल गिरावट का रुख दिख रहा है। और ऑपरेशंस एंड मेंटेनेंस सर्विस की बात करें तो दोस्तों पाँच सौ तेरह दशमलव तिरानवे करोड़ का इस समय रेवेन्यू दिख रहा है, जबकि पिछले साल चार सौ छिहत्तर दशमलव इकहत्तर करोड़ था और भी पिछले क्यू टू में चार सौ अस्सी दशमलव उनतीस करोड़ का। तो इस तरह से मेंटेनेंस सर्विस के मामले में भी अच्छी बढ़ोतरी नज़र आ रही है। तो Suzlon Energy के जो मुख्य व्यवसाय विंड टरबाइन का है, उसमें दोस्तों ज़बरदस्त बढ़ोतरी दिख रही है। हम दोस्तों थोड़ा नज़र डालते हैं और भी पहलू नज़र आ रहे हैं, जिसमें से वाइस चेयरमैन गिरीश जी ने कुछ बयान अपना दिया हुआ है कि ये q3 का जो अभी फाइनेंशियल ईयर 2024 का रिजल्ट है, ये बहुत ही हमारे लिए एक स्ट्रांग नोट है और इस क्वार्टर में इम्पैक्टफुल पॉलिसीज़ प्रोपेलिंग की गई हैं, जो कि इंडिया के रिन्यूएबल energy विजन को आगे बढ़ाने में बहुत ही सहायक रहा है और आगे भी सहायक रहेगा। और दोस्तों साथ ही एक इन्होंने अपना आउटलुक भी दिया है कि आने वाले दशक में रिन्यूएबल energy इस समय ग्लोबली काफ़ी इम्प्रूव हो रहा है और इन्होंने कहा है कि Suzlon Energy अपने ट्रैक पर मजबूत होता नज़र आ रहा है और जिससे कि ये जो इस समय अपॉर्चुनिटी मिली है रिन्यूएबल energy की, उसको हम पूरा कर सकें। तो इनका विज़न काफ़ी अच्छा है वाइस चेयरमैन का। तो इस सबको देखते हुए हम कह सकते हैं कि Suzlon Energy का future भी अच्छा है, बिजनेस भी अच्छा है और इस समय जो results है वो भी अच्छा है। तो इसी संबंध में हम यदि Suzlon Energy के शेयर्स की बात करें तो दोस्तों आज सुबह थोड़ा सा फ्लैट ओपनिंग थी और ये चवालीस रुपये चालीस पैसे पर ओपन हुआ था। पिछले दिन की क्लोजिंग तैंतालीस रुपये अस्सी पैसे से और लो बना चवालीस रुपये बीस पैसे पर। दोस्तों हाई चला गया पैंतालीस रुपये पंचानवे पैसे पर और आपको ताजुब होगा कि दोस्तों पैंतालीस रुपये पंचानवे पैसे ही इसका 52 वीक्स हाई भी बन गया, यानी कि इकतीस जनवरी 2024 को Suzlon Energy का 52 वीक्स हाई बात करेंगे तो पैंतालीस रुपये पंचानवे, 52 वीक्स लो की बात करेंगे तो 28 मार्च 2023 को छः रुपये पंचानवे पैसे था। तो इस तरह से छः गुने से भी ऊपर इस समय रिटर्न Suzlon Energy का share दे रहा है अपने 52 वीक्स लो से। निवेशकों की इस समय बल्ले बल्ले और जिस हिसाब से q3 का अब results आ गया है तो दोस्तों अभी इसमें और भी ज़बरदस्त इजाफा होगा। तो दोस्तों अभी जो इसमें शॉर्ट टर्म में अभी जहाँ पर करेक्शन की उम्मीद की जा रही है वो दोस्तों अस्सी रुपये के आसपास इसमें थोड़ा करेक्शन आ सकता है। तो इसमें प्रॉफिट बुक करते रहेंगे क्योंकि काफ़ी ऊंचे लेवल पर इस समय काफ़ी share आ चुका है और गिरावट पर ही माल पकड़ें। यदि इसमें अभी दो तीन दिन में अपर सर्किट खुल जाता है तब तो परचेज़ करने नए निवेशक, नहीं तो इसमें थोड़ा सा वेट करें करेक्शन का, उसके बाद ही नई एंट्री करें। जिनके पास शेयर्स hold हैं Suzlon Energy के, वो दोस्तों अभी hold रखें। आने वाले समय में बहुत ज़बरदस्त तेज़ी आने वाली है। इसमें शॉर्ट टर्म में करेक्शन के बाद दोस्तों इसका share शॉर्ट टर्म में जो अगली बढ़ोतरी होगी वो दो सौ रुपये तक जा सकता है। और दोस्तों लॉन्ग टर्म में तो अब अभी कुछ कहना ठीक नहीं है, काफ़ी अच्छा बिजनेस, अच्छा ग्रोथ दिख रहा है। एक दो क्वार्टर्स और इसके देखने पड़ेंगे, उसके बाद फिर इसका तगड़ा जो हाई targets होगा उस पर बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन जो अभी फ़िलहाल इसमें results की जो अच्छी पोजीशन आई है उसको देखते हुए अभी थोड़ा hold करें और आगे चल कर के इसमें करेक्शन पर माल उठाएं तो आप शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में ज़बरदस्त प्रॉफिट कमाएंगे। तो दोस्तों मेरी तरफ से आप सभी लोग अधिक से अधिक प्रॉफिट कमाएं और आपकी जो रकम है वो कई गुना आगे बढ़े, ये मेरी हार्दिक शुभकामनाएं रहेंगी। तो दोस्तों video अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें, share भी कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।